तो सभी भाईयों और बहनों को हमारा नमस्कार सभी भाई बहन कैसे हैं उम्मीद करते हैं सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे आज के इस वीडियो में हम आप सभी के लिए जानकारी लेकर आ गए हैं इस दवा के बारे में आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि जो ये दवा है ये किस काम में आती है यानि कौन सी विमारी में ये दवा यूज की जाती है इसके अलावा इस दवा को लेने से कुछ नुकसान होते हैं नहीं होते हैं इसे कैसे तुम्हें लेना होता है कितनी दिनों तक लेना होता है और दिन में कितनी बार लेना होता है इसके बारे में भी हम बात करेंगे और इस दवा का मार्केट प्राइस क्या होता है इसके बारे में जानेंगे और सबसे जरूरी बात कि इस दवा को लेने से पहले तुम्हें किन-किन बातों को ध्यान में रखकर इसको लेना होगा इसके बारे में भी आज के इस वीडियो में जानेंगे तो इसलिए वीडियो बीच में बिलकुल छोड़ कर मत जाना और अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, तो लाइक कर दो और चैनल को सस्क्राइब कर लो चलो वीडियो स्टार्ट कर दो तो सबसे पहले हम आपको इसका नाम बता देते हैं तो इस दवा का नाम है Reinatidin TABLET और यह 1.500MG में आती है अगर हम बात करें इसके market price की तो इसमें आपको 10 tablet मिलती है यहाँ पर अभी आप 8 देख पा रहे होगे दो मैंने यहाँ पर consume कर ली है तो इसमें आपको 10 tablet मिल जाती है और यह 10 tablet आपको market के सभी प्रकार के tax मिला करके 20 रुपए की मिल जाती है यानि 2 रुपए की एक गोली होती है और बहुत ही काम की गोली होती है मैं तो आपको यह बोलूँगा कि इसे आप अपने पास में जरूर रखें ठीक है अगर हम बात करें इसको बनानी ली company की तो बायो जैनिटिक दोरा इस दवा को बनाया जाता है अगर हम बात करें तो यह मुझे जो यहाँ पर देख पा रहे होगे यह जो इस्ट्रिप मिली है यह मुझे सरकारी अस्पताद से मिली है तो वहाँ पर यह बिल्कुल फिरी में मिल जाती है लेकिन अगर आप किसी भी मेडिका इस्टोर से पर्चेस करते हैं यह आपको मातर 20 रुपए में इसकी 10 गोलियां मिल जाएंगी चलिए हम फड़ा फड़ से जानते हैं कि आखिर जो हमारी यह रिंटी इन टैबलेट है यह किस काम में आती है यह किस बिमारी में इसका इस्तिमाल किया आता है तो दोस्तों इसका इस्तिमाल पेट में बन रहे अत्यधिक एसिट की मातरा को कम करने के लिए किया आता है यानि कहने का मतलब यह है कि दोस्तों जब हम कुछ भी खाते पीते हैं तो हमारे पेट में एसिट बनता है और वही एसिट हमारे इस खाने को मलब पचाता है ठीक है लेकिन दिकक जब हो जाती है जब यह एसिट अत्यधिक मातरा में बनने लगता है तो ऐसे में हमारे कèse सारी समस्या होने लगती है उसी एसिट की हमातरा को कम करने के लिए ही इस टैबलेट का इस्तिमाल किया जाता है दोस्तों जब आप बहुत ही अतिधिक मात्रा में ओयली फूट खाने लग जाते हैं या फाश फूट खाने लग जाते हैं तो ऐसे में आपके जो समस्या है वो बहुत ज़्यादा होने लगती है और खास तोर से उसमें आपको कई और तरह की बिमारिया हो जाती है जैसे सीने में जरन होने लग जाती है या खटी डगाने आने लग जाती है अपच की शिकायद हो जाती है बहुत से लोगों को आज की समय में अपच की शिकायद हो गई है इसके लाव दोस्तों आप अगर इसे नदर अंदाज गरते हैं या हलके में लेते हैं तो इससे आपके इस्टमक अलसर भी होने का खत्रा काफी ज़्यादा बढ़ जाता है इसके अलावा केवल यहीं तक नहीं सीमित होता है इसके अलावा आपके इंस्टन स्टाइन अलसर भी होने का खत्रा काफी ज़्यादा बढ़ जाता है ठीक है तो अगर आप इन सबी बिमारियों से बचना चाते हैं अगर आपके इस टमाक अलसर या इस टाइन अलसर हो गया तो उसमें भी आप इस रेंटी इन टैबलेट का इस्तिमाल कर सकते हैं बहुत ही जबरदस होती है इसके लावा जिन लोगों के एसिट रिफलक्स की प्र जो आपके अलसर हो जाता है ठीक है जब आप इस दवा को लेना शुरू करते हैं तो यइ उस अलसर को ठीक करने का काम परता है और दुबारा आने से बहुत ही जबरदस होती है इसे आप अपने पास में जरूर रखें क्योंकि ऐसी समस्या आपको कहीं भी कभी भी हो सकती है तो अगर आप इसे अपने पास में रखते हैं तो आपको बिल्कुल भी देर नहीं करनी होगी तुरंद ही आपको इसे ले लेना है आपको अराम जल्द ही मिल जाए चलिए हम बात करते हैं इसके side effects के बारे में तो दोस्तों यहां कुछ इसके side effects देखने को मिल सकते हैं जिसमें पहला है सिर में दर्द होना, दस्त लग जाना या किसी तरह का gastro-institutional disturbance होना तो इसके कुछ यह normal से side effects के symptoms हैं जो की समय के साथ यह मतलब आपकी body adjust कर लेती हैं लेकिन अगर इन में से कोई भी ऐसा नुकसान है जो काफी ज़्यादा बढ़ रहा है तो आपको इस दवा को लेना बंद कर देना तुरह अपने डॉक्टर से संपर करना चलिए बात करें इसे लेना कैसे हैं तो दोस्तों जब आपके दिक्कत हो रही है तो आपको इसकी एक टैबलेट के ले लेनी है लेकिन जब आपके दिक्कत है ऐसे नहीं आपको लेनी है जब आपको दिक्कत महसूस हो रही है जो भी मैंने आपको बताई अगर हो रहा है तो उसमें आपको इसकी एक टैबलेट ले लेनी है आपको एक टैबलेट से ही अराम मिल जाएगा अगर आपको एक टैबलेट दो टैबलेट लेने से अराम नहीं मिल ला है एक दो दिन आप लेकर के देख सकते हैं अगर आपको अराम नहीं मिलना है तब आपको इसे लेना बंद कर देना है तुरंद ही अपने डॉक्टर से संपर करना है अगर आप शराव बगरा लेते हैं तो समय आपको इसे नहीं लेना है अगर आप लेते हैं तो यह आपको आनी कारक हो सकता है जो महिला हैं प्रेगनेंट हैं या जो महिला हैं ब्रेश फीडिंग कर आ रही हैं वो इस दवा को बिना डॉक्टर की सला लिए बिल्कुल भी कंज्यूम ना करें इस दवा को लेने के बाद आप ड्राइविंग कर सकते हैं, हेवी मसी सला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती है, लेकिन अगर आप किडिनी के पेशेंट हैं या लीवर से सम्मंदी किसी बिमारी से ग्रसित हैं, तो उस समय आपको इसे बहुत सावधानी से बिना डॉक्टर की स सला लिए नहीं लेना, बच्चों को देने के लिए भी आप अपने डॉक्टर की सला जरूर लेने, वैसे मैं आपको बोलूँगा कि इसकी आप आधी जो टैबलेट है वो दे सकते हैं, लेकिन अगर आपको बच्चा बहुत ही ज्यादा छोटा है, तो उसे आप ना दें, औ और सबसे बैस तरीका होगा कि आप एप अपने डॉक्टर सला लेकर के इसे अपने बच्चे को दें, उस सबसे बैस तरीका होगा